हेलो फ्रेंड्स, आज का मैं ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ शाम से, क्योंकि बहुत सारा काम पड़ गया था। बेटू मेरी सो रही थी थोड़ा सा, तो सोचा जल्दी से सब्ज़ी बना लेती हूँ। तो इस साइड मैंने दाल चढ़ा दिया है और उस साइड मैं सब्ज़ी बना रही हूँ, और वो भी सब्ज़ी बना रही हूँ आलू और टमाटर की। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाती हूँ, आप लोग कैसे बनाते हो। और आज मैं बहुत ही अच्छा ब्लॉग में बताई हूँ कि आप लोग न्यू मॉम हैं, जो अभी नई नई माँ बनी है और newborn baby को और अपने लिए ठंड से कैसे बचाएं। अगर आप सही रहेंगे तो बच्चे भी सही रहेंगे। ऑलरेडी उनको ज़्यादा जुकाम नहीं होगी, तो कैसे इसका ख्याल रखना है तो आगे चल के वीडियो में हमने बताया है, तो ज़रूर मेरे वीडियो में बने रहिए। चलिए देखते हैं आलू टमाटर की सब्ज़ी हमने कैसे बनाया है। तो थोड़ा सा हमने लगा दिया है तड़का। तो ये देखिए सभी चीज़ का तड़का लगा दीजिए अच्छे से, इसमें बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बनेगी आपकी। और लहसुन को हमने जल्दी से तल लिया है देखिए। उसके बाद हमने प्याज डाल दिया है। मिर्च हमने बहुत कम डाला है क्योंकि अभी मेरे लिए प्रॉब्लम करेगा मिर्ची, क्योंकि ऑपरेशन से बेटी हुई है मेरी, तो मुझे बहुत प्रॉब्लम करेगा। उसके बाद डाल दिया था टमाटर और नमक। और नमक डालने से क्या है, टमाटर थोड़ी जल्दी गल जाते हैं। और आलू को मैंने बॉयल कर लिया था। तो देखिए सब्ज़ी बन के तैयार हो गई है मेरी। तो सब्ज़ी हमारी बन गई थी, तो बेटू हमारी जग गई थी, तो मैं आ गई थी इधर पे बेटू के साथ खेलने के लिए। और आटा गूँथ दी हूँ क्योंकि पूड़ी बनना है। तो ये देखिए बेटू की हरकतें, अभी डेढ़ महीने की, लेकिन हरकतें इतनी ज़्यादा करती रहती है। तो इसे दिन भर बात करो तो ये बात करिए आ ऊ आ जवाब देती रहेगी। और मैं कंबल उड़ा देती हूँ तो ये कंबल वम्बल सभी फेंक देती है। बहुत ही चंचल है इस टाइम। तो देखिए खाना बनाने बिल्कुल नहीं देती है, बिल्कुल खाना मुझे नहीं बनाने देती है।
बाबू ने कितना साल इंतजार कराया है मम्मा को? दस साल, दस साल, हम्म, दस साल बाद बेटी आई मेरे घर में। आया मम्मा को माँ होने का एहसास दिलाया। टुंडू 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 बाबू घुमू घुमू चले, पैर दिखाओ, मालिश कर दें। अब रो नहीं, मालिश करना है। और सॉक्स एक दूसरा एक दूसरा। हम्म, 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 हम्म। मेरी लाडो रानी बड़ी छियानी, लड्डो रानी बड़ी छियानी, लड्डो रानी। पूड़ी खाओगे? घी वाली पूड़ी? लल्ला भैया आया है, लल्ला भैया आया है।
फिर आ गई थी मेरी बड़ी मम्मी, तो बेटू की हुई बड़ी नानी तो आ गई थी। तो बेटू के भर रही हैं तेल, बेटू हो रही है सो रही है, तो वो मम्मी तेल जल्दी जल्दी भरती जा रही हैं, क्योंकि जब रोती है ना तो ये तेल एकदम नहीं भरवाती है, इसलिए ये सो रही है तो मम्मी जल्दी से तेल भर दे रही है। बेटू को तेल भरना बहुत ज़रूरी होता है बच्चों के लिए, इसलिए भर रही हैं। तो फ्रेंड फिर ये सुबह का है, तो ये देखिए हम मैं अपनी फ्रेंड के लिए लगा रही थी मेहंदी, तो वही मैं थोड़ी सी ब्लॉग में ले रही थी क्योंकि अभी तक मेहंदी ली, लेकिन उसका मैं भूल जाती हूँ मेहंदी कैसे लगाई है मैंने, इसलिए मेहंदी का थोड़ा सा हमने लगाने के बाद थोड़ा सा शूट कर रही थी मेहंदी को कैसे लगाया है मैंने। तो ये सुबह सुबह मॉर्निंग का देखिए कोको कैसे सो रहा है, बेटू भी हमारी सो रही है, इसलिए तो मेहंदी लगाने का टाइम मिल गया। अगर बेटू जगती तो बिल्कुल मेहंदी नहीं लगा पाती। और ये देखिए ये अपना मोबाइल चला रहे हैं यहाँ पे लेटे लेटे।
हो गया बेटू, अले ले ठंडी ठंडी लग रही है। ठंडी ठंडी लग रही हमारे बाबू को। हाँ पिंकी पिंकी, मम्मा, pinky pinky, pink pink colour. और ये कार्टून, ये वाली तकिया नहीं रखना, वो वाली तकिया ज़्यादा अच्छी लग रही है पिंक कलर। इसको रख लो, ये देखो, इसको भी रख लो, दोनों तकिया को साथ में कितना अच्छा लग रहा है। है ना बाबू? अच्छा कहाँ चलना है? आज कहाँ चलना है घूमू? बिट्टू? ए बेटू, आज मेरी बेटू को कहाँ जाना है? तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये बेटू को वैसे कपड़े हैं, मालिश वाले कपड़े हैं और ये पहनने वाले ये इनर उनर है तो सभी को हमको फोल्ड करना है। तो सोच रहे बेटू सो जाए, देखिए सबको। तो बेटू हमारी सो ही नहीं रही, बेटू की जस्ट अभी की हूँ मालिश तो लिटा दी हूँ बेटू को। अब सोच रही सो जाए तो बेटू हमारी सो ही नहीं रही है। अब क्या करें हन बेटू, मम्मा कैसे काम करे? ये मम्मा को काम भी नहीं करने देती है। अगर मैं यहाँ से उठ जाऊँगी तो रोने लगेगी, और जब तक मैं यहाँ बैठी हूँ तो ये खेलेगी। बस, है ना बेटू? तो आप ना विंटर में बच्चों का बहुत ही ख्याल रखिए, क्योंकि ठंड लग गई या कुछ भी हो गया तो सरसों के तेल से मालिश करिए, जैसे लहसुन डाल के, थोड़ा सा हींग डाल के, थोड़ा सा मेथी, थोड़ा सा अजवाइन डाल के गर्म कर लीजिए और अच्छे से मालिश कर लीजिए। और इनके हाथ, पैर और सर सभी को ढके रहिए। वैसे कहते हैं सर ढके हैं तो क्या कहते हैं, पैर में सॉक्स पहनाने की ज़रूरत नहीं है, बट ऐसा नहीं होता। ठंड सर से जाती है, हाथ से जाती है और पैर से जाती है। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा बच्चों में हमेशा सर से, हाथ से और पैर से ठंड बच्चों को हमेशा लगती है। तो अब विंटर का टाइम आ गया है तो हम लोग को ठंड नहीं लग रही, बट उनके लिए बहुत ज़्यादा ठंड है। newborn baby जो हैं तो उनको बहुत ज़्यादा ठंड लगती है। तो आप उनको अच्छी तरह से ढके रहिए, बहुत ही अच्छा रहेगा, इससे आपके बच्चों को सर्दी नहीं होगी। और आप अपना भी ख्याल रखिएगा, पूरे ठंड में अजवाइन का पानी पीजिए, इससे क्या रहेगा कि आपके शरीर में गर्मी बनी रहेगी तो आपको जुकाम नहीं होगी, तो बाबू को भी नहीं होगी बिल्कुल भी जुकाम, और हमारी बिटिया रानी को तो और नहीं होगी, है ना बिटिया रानी? तो इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखिए, इससे क्या रहेगा कि आपको जुकाम नहीं होगी तो बेटू लोग को जुकाम नहीं होगी। और अपना भी केयर करके चलिए, लड्डू वड्डू गर्म चीज़ें जो रहती खाइए, लड्डू वड्डू हो गया, अजवाइन का पानी हो गया, लौंग का पानी हो गया, ये आपके लिए बहुत ही फ़ायदा करता है। तो आप क्या करें, पानी को अच्छी तरह से अजवाइन को उबाल लीजिए, फिर नॉर्मल गर्म भी पी सकते हैं, और चाहे तो आप उसको ठंडा नॉर्मल होने दीजिए, उसके बाद आप पी सकते हैं। बट नॉर्मल पानी से अच्छा है आप अजवाइन का पानी या लौंग का पानी पीजिए, बहुत ही अच्छा होता है। इससे आप आपको भी सर्दी नहीं होगी, आपके बाबू को भी सर्दी नहीं होगी। और इसको वो जैसे ठंड आ जाएगी तो ठंड में दोनों टाइम मालिश कीजिए और सरसों के तेल से मालिश करिए। अगर सरसों का तेल आपका मार्केट का है तो फिर आप ये फिगारो का तेल यूज करिए, वो भी गर्माता है, बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा होता है।
और ये डायपर तो आप डायपर विंटर में शाम, अगर दिन में नहीं पहनाना पसंद करते तो रात में ज़रूर पहनाइए, नहीं बच्चों को ठंड लग जाएगी और ठंड में आपकी नींद लग गई तो आपको पता नहीं चलेगा कि क्या कहते हैं बेटू आपका गीला हो गया है नीचे से तो बहुत ज़्यादा ठंड हो जाएगी, फिर उनको सर्दी हो जाएगी। इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखिए, डायपर का यूज़ करिए। हाँ आप उसकी जगह रेसेस क्रीम लगा लीजिए या जैतून का तेल लगा के आराम से डायपर पहनाइए या थोड़ा सा पाउडर लगा के डायपर पहनाइए, इससे उनको रेसेस नहीं आएँगे। तो मेरी बेटू जब से हुई है, मैं तो जब से डायपर पहना रही हूँ, तभी तक डायपर ही पहना रही हूँ, तभी तक इसको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई है। और डायपर तो सभी चीज़ अच्छी है, ऐसा नहीं कहूँगी कोई भी डायपर ख़राब है, बट ये है कि आपको ध्यान रखना पड़ेगा, अगर पॉटी की है तो तुरंत चेंज कर दीजिए, और टॉयलेट की है तो थोड़ा सा हर दो, तीन या चार घंटे में चेंज कर दीजिए डायपर अपने आप, चाहे वो भरे चाहे वो खाली रहे, लेकिन डायपर चेंज करते रहिए। है बेटू? बता दो सबको मम्मा कैसे करती? हाँ अच्छा फिर? और फिर मम्मा क्या करती है डायपर पहनाने के बाद? बेटू क्या करती है? कपड़ा पहनाती है मम्मा, है ना? हाँ मम्मा कपड़ा पहनाती है। चलो बेटू, अब ये सब चीज़ हटा दें बेड से और आप खेल के छुपू छुपू कर लो। मम्मा जल्दी से सभी आपके इनर फोल्ड कर दे, क्योंकि क्या करती है, ये जब दूध पीती है ना तो ये इनर को ना हल्का सा गीला कर देती है, तो मैं तुरंत चेंज कर देती हूँ कि ठंड ना लग जाए बेटू को, इसलिए इतने सारे इनर हो जाते हैं एक दिन के। ये सिर्फ एक दिन के कपड़े इतने सारे हो जाते हैं इसके। ये ना थोड़ा सा पीती है ना तो ये गिराती जाएगी और पीती जाएगी, ऐसा तो ये दूध पीती है ना बेटू। तो मैं शिकायत कर रही हूँ सबसे। हाँ तो चलिए मिलते हैं थोड़ी देर से आप सभी से, जब तक मैं इन सभी को फोल्ड कर देती हूँ कपड़े बेटू के सभी।